Hello everyone, I am Dr. Praveen Bhatia, Director, Bhatia Dentopulse, Janakpuri, New Delhi. एक डेंटिस्ट होने के नाते आज मैं आपसे बात करूंगा कि जब एक डेंटल प्रोसीजर होता है तो मुंह का खुलना कम हो जाता है, ऐसा क्यों होता है, यानी less mouth opening after dental procedures. जैसे हम कभी भी इसके जानना चाहें कि क्या ऐसा क्यों होता है, जैसे हम wisdom tooth extraction करते हैं या कोई डेंटल सर्जरी करते हैं, इम्प्लांट्स करते हैं, या कभी-कभी रूट कनाल करने के बाद भी माउथ ओपनिंग कम हो जाती है, या कोई ट्रॉमा है, एक्सीडेंटली कभी आपका कोई प्रेशर पड़ा या कभी फ्रैक्चर होता है, तो इसकी वजह से माउथ ओपनिंग रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है। और दूसरे और भी कारण हैं, जैसे हेमाटोमा, जैसे इसके अंदर ब्लड वेसल्स के पास ब्लड का इकट्ठा हो जाना, उससे भी एक कारण रहता है कि ब्लड माउथ ओपनिंग कम हो जाती है। कई बारी क्या होता है, एक्सेस माउथ ऑफ ओपनिंग यानी हाइपर एक्सटेंशन। हाइपर एक्सटेंशन कभी-कभी जैसे एप्पल खा रहे हैं या बहुत देर आपने डेंटल प्रोसीजर कराया तो उसके बाद एक्सेस माउथ ओपनिंग होती है, लेकिन जब वो नॉर्मल स्टेट में आता है तो माउथ ओपनिंग रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है। एक और कारण होता है कि अक्ल दाढ़ जब निकलती है तो pericoronitis, यानी जब जहाँ से दांत वो निकल रहा है उसके आसपास के जो गम्स होते हैं वहाँ पर थोड़ी स्वेलिंग और इन्फ्लेमेशन आ जाती है, तो माउथ कम खुलता है, सूजन आती है, तो उसको pericoronitis बोलते हैं। Friends, before I start this topic, please subscribe my channel and if you really like it और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, जिससे इस नॉलेज को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हम पहुंचा सकें। और अगर सब्सक्राइब करते हैं और अच्छा लगता है तो बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं, जिससे मेरी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। अब हम बात कर रहे थे, आगे चलते हैं मेडिकल रीजंस में, यानी जब हम माउथ नहीं खुलता तो उसके क्या ऐसे कारण हो सकते हैं। सबसे पहले लोकल एनेस्थीसिया, एलए जब हम देते हैं तो उसके बाद जब नॉर्मल अपनी स्टेट में आते हैं तो कई बार हम पाते हैं कि माउथ ओपनिंग कम हो गई है, यानी नर्व जहां पर हमने एलए दिया उसके आसपास कहीं ट्रॉमा हो जाए या निडल प्रिक हो जाए तो थोड़ी सी माउथ रिस्ट्रिक्शन हो जाती है। दूसरा रीज़न रहता है इन्फ्लेमेशन। जब आपके दांत में किसी भी वजह से कैविटी है या कोई और है तो आपके माउथ में एक सूजन आ जाती है। जब सूजन आएगी तो डेफिनेटली इन्फ्लेमेशन के बाद आपका माउथ ओपनिंग रिस्ट्रिक्टेड हो जाएगा। एक बहुत बड़ा कारण है कैंसर, यानी OSMF भी बोलते हैं हम डेंटल में। माउथ कैंसर में जब हम ये प्रॉब्लम आती है तो आहिस्ता आहिस्ता माउथ ओपनिंग रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है। और जब हम रेडिएशन करा रहे होते हैं, हेड या नेक का कैंसर होता है, तो उसमें भी स्वॉलो करने में दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। हेड एंड नेक में जब हम करते हैं तो रेडिएशन करेंगे तो उसका इफेक्ट दांतों पर भी आएगा। और एक स्मोकिंग बहुत बड़ा कारण है। नेक्स्ट आता है बीटल नट्स या पान आप खाते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता हमारी जो मेम्ब्रेन है वो श्रिंक करनी शुरू कर देती है और उससे माउथ ओपनिंग हमारी रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है। अब प्रश्न आता है पेशेंट को दिक्कत क्या-क्या होती है जब माउथ ओपनिंग कम होगी। डेफिनेटली अगर आपका मुंह ना खुले, हमारा नॉर्मली बिलो देन 35 मिलीमीटर्स यानी अपर और लोअर जा के बीच में जब 35 मिलीमीटर से कम ओपनिंग या कम, अ, आपका गैप रह जाता है तो उसको हम trismus बोलते हैं, यानी लेस माउथ ओपनिंग इसको बोलते हैं। तो हमारी जो दिक्कतें आती हैं, सबसे बड़ी दिक्कत तो खाने में ही आएगी, खाना खाने में दिक्कत आएगी, मैस्टिकेट नहीं होगा, और हाँ गोलगप्पे तो आप खा ही नहीं पाएंगे। और उसमें सबसे बड़ी दिक्कत बोलने में भी आएगी, क्योंकि माउथ की फंक्शनिंग, अ, जब माउथ कम खुलेगा तो बोलने में दिक्कत आएगी। दर्द रहा करेगा, जब बहुत ज़्यादा दर्द रहेगा तो आपको बोलने में दिक्कत आनी शुरू हो जाएगी। ओरल हाइजीन अच्छे से आप मेंटेन नहीं कर पाएंगे, जब ओरल हाइजीन अच्छे से मेंटेन नहीं होगा तो कैविटीज़ बनने का खतरा रहेगा, और हाँ स्मेल भी तो आएगी ना। तो दोनों चीज़ें इसको हम ध्यान में रखें तो बहुत सारी दिक्कतें हैं जो हमारी नॉर्मल लाइफ को हैम्पर कर सकती हैं। अब इसकी बात आती है कि ड्यूरेशन कितनी रहती है। जब हम कोई प्रोसीजर करते हैं या प्रोसीजर की वजह से आपको कोई दिक्कत आई है तो टेम्परेरी, अगर हम मान लो हम माउथ रिस्ट्रिक्शंस की बात करें तो 2 वीक्स, और उसके बाद जब परमानेंट होती है ये इन केस ऑफ कैंसर होती है। जब कैंसर हो जाएगा तो जब तक वो कैंसर ठीक नहीं होगा, आपका प्रोसीजर रेडिएशन कंप्लीट नहीं होगी, तब तक वो रहेगी और उसके बाद वो ऑटोमेटिकली आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो जाएगा। फ्रेंड्स, अब प्रश्न आता है कि इसका ट्रीटमेंट प्लान क्या रहेगा। ट्रीटमेंट में सबसे पहले मेडिकेशन, मेडिकेशन में एक मसल्स रिलैक्सेंट दिए जाते हैं। मसल रिलैक्सेंट्स में क्लोरोहेक्सिजोन एक टैबलेट आती है, उसको कुछ दिन 15-20 दिन दें तो आहिस्ता आहिस्ता माउथ ओपनिंग बढ़ जाती है। दूसरा आता है एक इंजेक्टेबल्स आते हैं जो जॉ के अंदर डायरेक्ट लगाए जाते हैं, जिससे माउथ ओपनिंग और मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता माउथ खुलना शुरू हो जाता है। एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज आती है जो आप घर पे करते हैं, that is jaw strengthening exercise. आप आइसक्रीम स्टिक्स लें, दोनों तरफ जितने भी आपकी माउथ ओपनिंग है आप एक बार मेजर कर लें स्केल से, और उसके बाद जितनी उनकी थिकनेस है उन दोनों साइड पे रबर्स लगा लें, जैसा मैं इस प्रोसीजर में आपको समझा रहा हूँ वो लगा लें, और जितने ईजिली आपके माउथ में वो स्टिक्स जाती हैं उसके बाद डाल के आप उसको रजिस्टर कर लें। उसके बाद सुबह और शाम एक एक और मा-, अ, स्टिक, आइसक्रीम स्टिक उसमें ऐड करते चलें, ग्रेजुअली आपका माउथ और खुलना शुरू हो जाएगा। It will take 15 to 20 days, it is sort of physiotherapy या एक्सरसाइज कहें तो। इसके बाद ये प्रैक्टिकल मैंने आपको इधर दिखाया है चित्र में, आप इसको करें, डेफिनेटली आपको इससे राहत मिल जाएगी। और एक लास्ट पॉइंट आता है डाइटरी चेंजेस। हम खाने में क्या-क्या ऐसे चेंज करें जिससे आपको आराम भी मिले, दर्द भी ना हो, बोलने में भी दिक्कत ना आए। तो इसमें हम लिक्विड्स लें, स्मूदीज़ लें, सेमी सॉलिड्स लें, या अगर ज़्यादा हार्ड बिल्कुल ना लें, अवॉइड करें। कुछ दिन की बात है, वो ठीक हो जाएगा। उसके बाद आराम से आप सब कुछ खा सकते हैं। हाँ, उसके बाद आप गोलगप्पे भी खा सकते हैं। तो friends, I hope you like this video, आपके लिए यूज़फुल रही होगी। और अगर really if you like this video, please share with your friends. और अगर आपको लगे कि इसको शेयर करना चाहिए, ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, जिससे अधिक से अधिक लोग इसको देख पाएँ। और फ्रेंड्स, एक अच्छी बात यह है कि मैंने रिसेंटली अभी इस वीडियो बनाने से पहले इस हमारे चैनल ने 10,000 सब्सक्राइबर्स का एक पूरा टारगेट पूरा किया है। होप ये बहुत जल्दी लैंडमार्क्स को आगे टच करेगा। तो मेरी बेल बटन बटन है, उसको ज़रूर प्रेस करें, जिससे आने वाली हर वीडियो आप पर पहुंचे। Please take care of your teeth, teeth will definitely take care of you. Thanks for watching.